Hello guys, welcome back to my channel that is smart beauty और कैमरा तोड़ा सा दुन्दा दिख रहा है, which is fine So, मैं आप रूम के लिए आपके साथ एक हॉल शेयर करने वाली हूँ जो के नाइका का हॉल है So, ये सारा समान है जो मैंने और किया था नाइका से तो मैं सब आपको दिखाने वाली हूँ और ये मस्ट है प्रॉडक्स में आपको बताती रहूंगी और क्यों मैंने सारा समान ये भी मैं आपको बताती रहूंगी So, चलिए स्टार्ट करते हैं तो थोड़े चोटे कर लिया है क्योंकि प्रॉब्लम दे थे बहुत साथा लॉंग है इसलिए है क्रोथ ओईल जो है उसका मैंने वीडियो बना दिया है और मैंने आपको शेयर कर दिया है और इसकी रेसेपी है तो चेक कर लीज़ेगा चलिए शेयर करते हैं सबसे पहले मैंने मंगाए नीविया का ऐलो हाइड्रेट बोडी लोइशन जो 48 आवर्स रेफ्रेशिंग मौश्यराइजिंग बोलता है इसका रीव्यू मैंने अर्ड़ी शेयर कर दिया है तो आप रीव्यू जाकर के देख सकते हो पैसे में बता हूं तो इसकी कंसेंसरी होती है वह बहुत ही अच्छी है और इस तर्की की पैकेजिंग है यहां से खूल जाती है मैंने छोटा पैक लिया है क्योंकि ट्रेवलिंग में काम आता है इसलिए छाफ खेमं पर फेसजरी है वह नहीं पहती है और शोटार के यहां साहूं से वह जлагई सबक च्राक्ड वह ब्लक चैट ब्लाक कलर लिया है देखती हूं कैसा है ये पात में बात में शियर करने के बाद मैं इसे यूज़ कर चुकी है जो दिए ज़ाया इसके साथ इसके साथ बेस्ट पार्ट इस मिला था जो के बाद प्रेक्स पर फीर क्रें जो क्वालिटी का है तो यह लगवा है जो प्लेक्स पर लगा हुआ है यह मैंने दूसरी मार्केट से लिए ते यह देख रहे हैं यह कि इस बाइचर को पर आपको दिखा रही हूं कि जब भी खरीद जाते हो ना तो आप उसमें बस चाहे हो 10 रुपे का 20 का 30 का अब उसमें यह देखना होता है यह जो इसके ब्रिसल्स होते है न यह बहुत आप प् सब्सकल भी आप खराला झाल्र बशलर किया था around इसके रागे साहथ काश्र ही और सबस्दों करते हो में इसके पराशूट प्लेचर किर आप शादणीедव 2 रूचल थने नहीं तो भी तो ब्लाष नंतनींग अशल ना प्राशूट प्लिएल्यो प्लूल आभ ए shining पंशल तक पढ़ने ना तो मैं इसे यूज करके देखती हूं हाववर इसकी जो इसमेल है वह बहुत ही अच्छी है तो लेट मी यूज इट फिर मैं पताती हूं कैसा है ये यूज करने के बाद इसका ही मैंने छोटा पैक लिया है टेस्किंग के परपस से इसका रीविव मैं दोंगी द एक बार आप लगाते हूं एक मिनट के अंदर सूख जाता है मैट फिनिश देता है तो अगर आपको मैट फिनिश वारा चाहिं ले सकते हो एक चीज है इसमें आप अभी लगाओगे तो पहर में आपके ने थोड़े से चाब हो जाएंगे तो टेक किर आप दिस तेंग की मत बार रिजिस्टेंट आइलाइनर है इसमें बहुत अच्छा है यह मैट फिनिश देता है लगाने के बाद आईलाइनर और अब करवाचान लूप में इस यूज किया था ब्रश इसका बड़ा प्रिसाइज है ता इवर्ड़ी दिस ओल अब आप यू इंज्वाल इस वाल आ ब्लॉक्स आएंगे दिवाली ही मैं शेयर करने वाली हूं आप लोगों के साथ सू स्टे ट्यून विद में हापी दिवाली बाबाई इंज्वाय औरे